नमस्कार प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान के रीति रिवाज से संबंधित और प्रथाओं से संबंधित वेरी इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड्स, बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं कि सर ये टॉपिक हमा-, हमारे सिलेबस में नहीं है। तो फ्रेंड्स, मैं आप, आपको बता दूं, राजस्थान संस्कृति के अंदर ये टॉपिक आता है, वेरी इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड और सिलेक्टेड क्वेश्चन। और इससे पहले मैं इसके कम से कम रीति रिवाज के पाँच छः वीडियो में पहले भी लगा चुका हूँ और चौथा वीडियो आज ये हमारा है। तो इस आप चिंता ना करें, मैं आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही चलेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज का हमारा एक नंबर क्वेश्चन है, जो संस्कार बालक को विद्यारंभ हेतु गुरु के पास ले जाने के समय किया जाता है उसे क्या कहते हैं? चूड़ाकर्म, सीमंतोन्नयन, उपनयन, पाणिग्रहण। वेरी इंपॉर्टेंट, जल्दी से बताएं। साथ साथ में इसका सही आंसर क्या रहेगा? तो इसका सही आंसर क्या रहेगा? उपनयन। तीन नंबर ऑप्शन फ्रेंड, तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। ध्यान रखना आपको। साथ साथ में प्रत्येक बहुत सारे क्वेश्चन है जिसके साथ साथ में हम व्याख्या भी करेंगे, ठीक है। ब्रह्मचर्य आश्रम इस संस्कार से प्रारंभ होता है। सिर्फ ब्राह्मणों, क्षत्रियों व वैश्यों द्वारा ही किया जाने वाले संस्कार को यज्ञोपवीत संस्कार भी कहते हैं। किसके द्वारा? सिर्फ ब्राह्मणों, क्षत्रियों, वैश्यों द्वारा किए जाने वाले संस्कार को यज्ञोपवीत संस्कार कहते हैं, ठीक है। तो अपना इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा एक नंबर क्वेश्चन में, ठीक है। नेक्स्ट है अपना, विद्यार्थी द्वारा अपने आचार्य को गुरु दक्षिणा देकर उनका आशीर्वाद ग्रहण करने वाले संस्कार को क्या कहा जाता है? समापवर्तन, गोदान, यज्ञोपवीत या फिर पुंसवन। वेरी इंपॉर्टेंट, जल्दी से बताएं। बिल्कुल सही, समापवर्तन, एक नंबर ऑप्शन दोस्तों। दो में अपना एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा, ध्यान, ध्यान रखना, ठीक है। यह शिक्षा समाप्ति पर होता है, अतः इसे दीक्षांत संस्कार भी कहते हैं, दीक्षांत संस्कार भी कहते हैं और क्या कहते हैं? समापवर्तन भी कहते हैं। तो एक नंबर ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है, रियासत काल में मकानों पर पट्टी की छत डालने पर लिए जाने वाले कर को क्या कहते थे? रियासत काल में मकानों पर पट्टी की छत डालने पर लिए जाने वाले कर को क्या कहते थे? सूटाबंदी, नापाकोड़ी, नरबांस या फिर हलमा। जल्दी से बताएं क्या होगा? नापा कोड़ी। जी हाँ फ्रेंड्स, दो नंबर ऑप्शन, दो नंबर ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। मुजरा लाग, मुजरा लाग निम्न में से किसे कहा जाता था? राम राम लाग, पावना पावरा, मलवा या तलवार बंदाई या नजराना। वेरी इंपॉर्टेंट, मुजरा लाग निम्न में से किसे कहा जाता था दोस्तों? राम राम लाग को। किसको? राम राम लाग को। एक नंबर ऑप्शन, एक नंबर ऑप्शन अपने इसमें बिल्कुल करेक्ट रहेगा। इससे संबंधित कुछ व्याख्याएं देख लीजिए आप। इसे प्रति व्यक्ति एक रुपए के हिसाब से वसूल करते थे, इसे प्रति व्यक्ति एक रुपए के हिसाब से वसूल करते थे। फिर है पावना पावरा, मैंने जो ऑप्शन दे रखा है उसी के बारे में। जागीर द्वारा अपने मेहमानों पर होने वाले खर्चे को गांव वालों से की जाने वाली वसूली, ठीक है। फिर है मलवा, जागीरदार के नौकर आदि पर खर्च हेतु वसूली जाने वाली लाग होती थी, ठीक है। फिर है तलवार बंदाई या नजराना, राज्य द्वारा जागीर के नए उत्तराधिकार से वसूल किया जाने वाला शुल्क। ये कर है फ्रेंड्स, इसके बारे में मैंने अलग अलग बताया, जो तीन मैंने ऑप्शन बताए उन्हीं में से हैं, तो ये आपको याद होना चाहिए। यहीं पे आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
निम्न में से कौन सा कर रियासतों के काल में लगने वाला भूमि कर है? डांड, भोग, कीड़ा या सभी? पांच नंबर क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट, जल्दी से क्या रहेगा इसका सही आंसर? कौन सा कर है रियासतों के काल में लगने वाला भूमि कर है? भोग। ठीक है फ्रेंड्स, दो नंबर ऑप्शन, दो नंबर ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा फ्रेंड्स, आपको याद रखना है। ठीक है, थोड़ी व्याख्या इसमें देखिए। यह भूमि कर अनाज के रूप में लिया जाता था। किसके रूप में? यह अनाज के रूप में लिया जाता था। तो ठीक है, याद रखना आपको। नेक्स्ट है दुल्हा दुल्हन, क्या है? दुल्हा दुल्हन गीत गाती स्त्रियों के झुंड के बीच गोलाकार घूमते हुए हरे नीम की टहनी से एक दूसरे को मारते हैं। यह वैवाहिक रस्म क्या कहलाती है? वेरी इंपॉर्टेंट, हुआ भी है ऐसा। जल्दी से क्या रहेगा इसका सही आंसर? बिल्कुल सही दोस्तों, बिल्कुल सही आप लोगों का। सोटा सोटी खेलना बोलते हैं इसे, सोटा सोटी खेलना। एक नंबर ऑप्शन, एक नंबर ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल छह में राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। विवाह में बावरी या यज्ञ की परिक्रमा क्या कहलाती है? विवाह में बावरी या यज्ञ की परिक्रमा क्या कहलाती है दोस्तों? जल्दी से बताएं। डोरो, प्लेटो, पटजान या फिर जेवड़ी। वेरी इंपॉर्टेंट, क्या कहलाती है दोस्तों? पलेटो, याद रखना ठीक है, पलेटो कहलाता है। दो नंबर ऑप्शन फ्रेंड्स, साथ में अपना दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, तोरण पर सास द्वारा दूल्हे को आंचल से बांधने की रस्म क्या कहलाती है? तोरण पर सास द्वारा दूल्हे को आंचल से बांधने की रस्म क्या कहलाती है? सामेली, जेवड़ो, साता या फिर पटजान। जल्दी से फ्रेंड्स क्या रहेगा इसका? जेवड़ो। ठीक है, याद रखना है। दो नंबर ऑप्शन फ्रेंड्स, आठ में अपना दो नंबर ऑप्शन इसमें राइट रहेगा, उसे क्या कहते हैं? जेवड़ो। चलिए नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट, कुमकुम पत्रिका न्योता हेतु सर्वप्रथम किसे भेजी जाती है? कुमकुम पत्रिका न्योता हेतु सर्वप्रथम किसे भेजी जाती है? विष्णु जी, शिव पार्वती जी, सास या फिर गणेश जी। वेरी इंपॉर्टेंट, जल्दी से किसे भेजी जाती है दोस्तों? आपको पता है किसे? गणेश जी को। चार नंबर ऑप्शन फ्रेंड्स, नौ में अपना चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। सामंतों को प्राप्त उस विशेष अधिकार का क्या नाम था जिसमें किसी सामंत के दरबार में आने व वापस जाने के समय महाराणा खड़ा होकर उन्हें सम्मान देता था? कुर्ब, ताजिम, मिसल या फिर नाज? वेरी इंपॉर्टेंट, जल्दी से फ्रेंड्स का सही आंसर क्या रहेगा फ्रेंड्स? ताजीम, याद रखना आपको। ठीक है, दो नंबर ऑप्शन दोस्तों, दो नंबर ऑप्शन दस में अपना राइट रहेगा। नेक्स्ट है, सामंतों से ली जाने वाली सैनिक सेवा क्या कही जाती थी? चाकरी, तलवार बांधाई, जब्ती या फिर सैनिक सेवा। वेरी इंपॉर्टेंट, जल्दी से बताएं फ्रेंड्स, सामंतों से ली जाने वाली सैनिक सेवा को क्या कहा जाता है दोस्तों? चाकरी। ठीक है, एक नंबर ऑप्शन, एक नंबर ऑप्शन अपना इसमें राइट हो जाएगा। नेक्स्ट ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन दोस्तों, राज दरबार में पंक्तिबद्ध तरीके से बैठने की रीति को क्या कहा जाता था? मिसल, कुर्ब, पासिबी या फिर नाजर? जल्दी से बताइए, राज दरबार में पंक्तिबद्ध तरीके से बैठने की रीति को क्या कहा जाता था दोस्तों? मिसल कहा जाता था। ठीक है, याद रखना आपको एक नंबर ऑप्शन बारह में अपना एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। थर्टी नंबर क्वेश्चन दोस्तों, राजकुमारी के विवाह पर प्रजा से लिया जाने वाला कर कहलाता था क्या? सिंगोटी, बाईबराड, अखराई या फिर खरड़ा? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, तो क्या रहेगा इसका फ्रेंड्स? बाई बराड। क्या? बाई बराड। दो नंबर ऑप्शन फ्रेंड्स, दो नंबर ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए next forty number question friends, important question है, आपको संगत असंगत को युग्म को चुनना है। मतवाली लाग किसानों से लिया जाने वाला कर, मतालबो जागीरदारों से लिया जाने वाला कर, लटारो हल जोतने वालों से ली जाने वाली बेगार या फिर लांचो खर्च की पूर्ति के लिए लिया जाने वाला कर। इसमें असंगत कौन सा है फ्रेंड्स वो आपको बताना है। जल्दी से बताएं फ्रेंड्स। तो मैं आपको बताता हूँ, लटारो हल जोतने वालों से ली जाने वाली बेगार नहीं होती थी दोस्तों। लटारो किसे कहते हैं ये आपको बताना है, उपज का हिस्सा लेने वाले भूस्वामी होता है। ठीक है, क्या होगा इसका? उपज का हिस्सा लेने वाला भूस्वामी। मैंने इसको बताया भी है नीचे, देख लीजिए हम। लटारो उपज का हिस्सा लेने वाला भूस्वामी या सामंत को कहते हैं। ठीक है, तो ये असंगत है, तो तीन नंबर ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, आपको याद रखना है। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट, कृषि भूमि पर लिया जाने वाला लगान कहलाता है। कृषि भूमि पर, कृषि भूमि पर लिया जाने वाला लगान कहलाता है बिगोड़ी, सिंकोटी, बिघोड़ी या फिर मुकातो। जल्दी से बताएं फ्रेंड्स क्या रहेगा इसका सही आंसर है? बिघोड़ी। तीन नंबर ऑप्शन फ्रेंड्स, बिघोड़ी, तीन नंबर ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स वीडियो थोड़ा बहुत भी अच्छा लगे तो प्लीज़ आप लाइक जरूर किया करो दोस्तों, आप लाइक करते हैं हम मोटिवेट होते हैं। और जो स्टूडेंट चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो, सामने बेल आइकन को दबाकर फ्रेंड्स ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक जरूर करना, जिससे आगे आपको जो भी इंपॉर्टेंट वीडियो आए सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। दोस्तों किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो कमेंट करके जरूर बताया करो आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सरकार द्वारा किसानों से ली जाने वाली अनाज वसूली को क्या कहते थे? जल्दी से बताएं दोस्तों, सरकार द्वारा किसानों से ली जाने वाली अनाज वसूली को क्या कहते थे? हलमा, लूनी, लेवी या फिर मलवा। वेरी इंपॉर्टेंट, जल्दी से बताएं फ्रेंड्स। जी हाँ फ्रेंड्स, तीन नंबर ऑप्शन लेवी, बिल्कुल सही आप लोगों का तीन नंबर ऑप्शन फ्रेंड्स, तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से सुनना आप। देश के उन प्रमुख इलाकों से वसूल किया जाने वाला कर जो मुसलमानों के आधिपत्य से मराठों के अधिकार में आए हो, क्या कहलाता है? समझना दोस्तों, जो मुसलमानों के आधिपत्य से मराठों के अधिकार में आए हो क्या कहलाता है? हलमा, सूटाबंदी, सरदेशमुखी या फिर नापाकोड़ी। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसका क्या रहेगा फ्रेंड्स? सरदेशमुखी। जी हाँ फ्रेंड्स, तीन नंबर ऑप्शन, तीन नंबर ऑप्शन पर इसमें बिल्कुल करेक्ट रहेगा फ्रेंड्स।
ये मैंने सरदेश का तो आपको बता दिया, तीनों सलमा, सूटाबंदी और नापाकोड़ी क्या है फ्रेंड्स, इसके बारे में मैं बता देता हूँ, ठीक है, आप देख लीजिए। हलमा ये क्या होता है फ्रेंड्स, हल जोतने वालों से ली जाने वाली बेगार। सूटाबंदी ऊंट रखने पर किसानों से प्रति ऊंट ली जाने वाली लाग। फिर नापाकोड़ी मकानों की पट्टी को छत की छत डालने पर, ये मैंने आपको शुरू में बताया है, ठीक है, मकानों की पट्टी की छत डालने पर है, उसे क्या कहते हैं, नापाकोड़ी। तो फ्रेंड्स इसमें अपना तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। इस टाइप की जो मैं बताता हूँ फ्रेंड्स, इसके आप स्क्रीनशॉट ले लिया करो, वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं। नेक्स्ट, राजस्थान में पावना शब्द से क्या तात्पर्य, जागीरदार, विद्यार्थी, गुरु या फिर मेहमान? जी हाँ, मेहमान। राजस्थान में पावना शब्द से क्या तात्पर्य है, मेहमान से। तो अट्ठारह में अपना चार नंबर ऑप्शन दोस्तों, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। Ninety number question important question है दोस्तों, निम्न में से कौन सी रियासत काल में लिया जाने वाला कृषि कर संबंधी कर है? कौन सी रियासत काल में लिया जाने वाला कृषि संबंधी कर है? हासिल, लाटा, नरबांस या उक्त सभी। वेरी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं ये तीनों ही है, हासिल, लाटा, नरबांस। तो इसका चार नंबर ऑप्शन फ्रेंड्स बिल्कुल अपना करेक्ट हो जाएगा, याद रखना अपना ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन दोस्तों, जागीरदार के बेटों के जेब खर्च हेतु लगाए जाने वाला कर क्या कहलाता था फ्रेंड्स? कुंवर जी का कलेवा, कारज खर्च, अखराई, पावना पावरा। Very important friends, twenty number question जल्दी से टाइम। लगाया जाने वाला कर कहलाता था क्या दोस्तों? कुंवर जी का कलेवा। एक नंबर ऑप्शन, एक नंबर ऑप्शन अपना इसमें राइट है। नेक्स्ट ट्वेंटी वन, जागीरदार के संबंध की मृत्यु पर खर्च हेतु किस कर का प्रावधान था? पतड़ा खर्च, कारज खर्च, कमठा लाग या फिर खरड़ा। वेरी इंपॉर्टेंट, जल्दी से इसका सही आंसर क्या रहेगा? कारज खर्च। जी हाँ फ्रेंड्स, दो नंबर ऑप्शन है, दो नंबर ऑप्शन अपना इसमें राइट हो जाएगा ट्वेंटी वन में। अब देख लीजिए इसके बारे में जो मैंने तीन ऑप्शन दिए उसके बारे में बता देता हूँ। पटड़ा खर्च कौन, कौन सा होता है? जागीरदार की विवाह के अवसर पर खुट्टे व मेखों के वे हेतु कर, ठीक है, खूंटा जो होता है ना, जैसे हमको गाय बांधते हैं उस टाइप का होता है, तो खूंटे व मेखों के वे हेतु करे। फिर है अखराई, राजकोष में जमा होने वाली राशि पर दी जाने वाली रसीद पर एक रुपये पर लिया जाने वाला एक पैसा। फिर खरड़ा, श्रमजीवी जातियों से वसूली जाने वाली लाग। तो फ्रेंड्स तीनों इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, आपको याद रखना है, ठीक है। अनाज के रूप में लिए जाने वाले भूमिकर को क्या कहते थे? अनाज के रूप में लिया जाने वाले भूमिकर को क्या कहते थे? भोग, बिगोड़ी, डांड या फिर हलोटा। वेरी इंपॉर्टेंट, जल्दी से अनाज के रूप में लिया जाने वाले भूमिकर को क्या कहते थे दोस्तों? भोग, ठीक है। एक नंबर ऑप्शन ट्वेंटी टू में अपना एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देख लीजिए आप, बिगोड़ी, डांड व हलोटा भी रियासतकालीन कर है, याद रखना, बिगोड़ी, डांड व हलोटा भी रियासतकालीन कर है, ठीक है। नेक्स्ट, जैसलमेर राज्य में महारावल की व्यक्तिगत आय को जमा करने वाला विभाग कहा जाता था। नाजर, गासिया कसुम्बो, कोठार या फिर अमलदार। वेरी इंपॉर्टेंट। तो क्या फ्रेंड्स है? कोठार। तीन नंबर ऑप्शन आपको याद रखना है, ठीक है। तीन नंबर ऑप्शन ट्वेंटी थ्री में अपना राइट हो जाएगा। ट्वेंटी जिसमें देखिए घासिया कसुम्बो अफीम में पानी का घोल होता है, ठीक है। घासिया कसुम्बो क्या होता है? अफीम में पानी का घोल, और अमलदार अफीम का सेवन करने वाले कहलाते हैं, ठीक है। तो चलिए ट्वेंटी फोर, ग्रामीण क्षेत्रों में सब्जी व अन्य सामान खरीदने के बदले दिया जाने वाला अनाज कहलाता था। कीना, भोग, डांड या फिर बेगोड़ी। वेरी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, जल्दी से इसका सही आंसर क्या रहेगा? ग्रामीण क्षेत्रों में सब्जी व अन्य सामान खरीदने के बदले दिया जाने वाला अनाज फ्रेंड्स कीना कहलाता था। वो तो मैंने आपको तीनों बता दिए, तो अपना इसमें एक नंबर ऑप्शन फ्रेंड्स ट्वेंटी फोर में अपना एक नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, चंवरी की लाग कब अदा करनी होती थी दोस्तों? जल्दी से बताएं, चंवरी की लाग कब अदा करनी होती थी? वेरी इंपॉर्टेंट, आराम से पढ़ लीजिए, चार ऑप्शन आपके सामने, पाँच सेकंड का समय दिया जा रहा है। तो चंवरी की लाग कब अदा करनी होती थी दोस्तों? लड़की की विवाह के समय, लड़की के विवाह के समय परिवार को अदा करनी होती थी। तो फ्रेंड्स ट्वेंटी फाइव में अपना दो नंबर ऑप्शन, ट्वेंटी फाइव में दो नंबर ऑप्शन है बिल्कुल सही रहेगा फ्रेंड्स। और इसे न्योत चंवरी भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? न्योत चंवरी भी कहते हैं, याद रखना आपको मैंने लिखा है, इसे न्योत चंवरी भी कहते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स यह थे हमारे आज के टॉप ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन। कैसे लगे, कितने सही हुए, मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताया करो। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा तो इसे आप लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना फ्रेंड्स। और मैं कम से कम समय में पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपके ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन पूरे हो, ठीक है। और आपको हो सके तो फ्रेंड्स कल संडे को आपको आपका एट्टी फाइव क्वेश्चन का लाइव model paper मिल जाएगा, ठीक है, इसी समय। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। तो फिर कल मिलते हैं एक नई क्लास के साथ, नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।